सारे रंग हमारे हैं। लोग टुकड़ों में बटे थे, मैंने सबको एक करने की ठानी है, इसलिए Siwan जिला हमारा है।
माना जाए जीतने के बाद एनडीए गठबंधन में जाएंगी heena shahab, क्योंकि ये चर्चा लगातार चल रही है।
देखिए, जनता हमारा मालिक है। Siwan जिला जिस ओर जाएगा आपकी हीना उस ओर जाएगी।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, बिहार में लोकसभा चुनाव की लड़ाई लगातार तेज होते जा रही है। बीते सोमवार 29 अप्रैल से बिहार में छठे चरण के लिए नामांकन की प्रक्रिया शुरू हुई। उसके बाद हॉट सीटों पर लगातार नामांकन देखा जा रहा है, जहां एक तरफ शिवहर में बीते दिन लवली आनंद ने अपना नामांकन पर्चा भरा, मोतिहारी में पूर्व केंद्रीय मंत्री राधा मोहन सिंह ने बीजेपी कैंडिडेट के तौर पर अपना नामांकन पर्चा भरा, वैशाली में वीणा देवी ने भी अपना नामांकन पर्चा भर दिया है और आज Siwan लोकसभा सीट पर भी नामांकन का दिन है, क्योंकि एक तरफ जहां tejashwiyadav और मुकेश सहनी अवध बिहारी चौधरी के नामांकन में पहुंचे, तो वहीं दूसरी तरफ निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर heena shahab ने भी अपना नामांकन पर्चा भर दिया है। लेकिन नामांकन पर्चा भरने के बाद समर्थकों के साथ जब वो मीडिया से उन्होंने बात किया तो कुछ दिनों से लगातार जो तस्वीरें वायरल हो रही हैं, जिसमें उनके समर्थक भगवा गमछा कंधे पर लिए हुए हैं, उस पर सवाल किया गया, पूछा गया क्या बात है, क्या हो रहा है, आखिरकार हरे रंग से इतना दूरी क्यों? तो उन्होंने क्या कुछ जवाब दिया है वो पहले आप सुनिए।
पूरा आपका जो काफिला है वो आज भगवा में हो गया है, सारे लोग भगवा रंग में दिख रहे हैं।
मैंने कहा था कि सारे रंग हमारे हैं, लोग टुकड़ों में बटे थे, मैंने सबको एक करने की ठानी है, इसलिए Siwan जिला हमारा है।
एनडीए गठबंधन में जाएंगी मैडम, बड़ी सवाल है, क्या माना जाए जीतने के बाद एनडीए गठबंधन में जाएंगी heena shahab, क्योंकि ये चर्चा लगातार चल रही है।
देखिए, जनता हमारा मालिक है। Siwan जिला जिस ओर जाएगा आपकी हीना उस ओर जाएगी।
तो अभी आपने सुना शहाबुद्दीन की पत्नी heena shahab को लगातार चौथी बार वो Siwan लोकसभा सीट पर मैदान में उतर गई हैं। बीते तीन चुनाव उन्होंने राजद के सिंबल पर लड़ा, कभी चुनाव नहीं जीत पाई, लेकिन इस बार राजद ने उनको अपने पार्टी में किनारे किया तो अब पार्टी से बागी होकर वो मैदान में उतर गई हैं, लोकसभा चुनाव लड़ रही हैं, निर्दलीय लड़ रही हैं। अब कितना प्रभाव वो छोड़ पाएंगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन दूसरी तरफ आज अवध बिहारी चौधरी जो कि राजद के उम्मीदवार हैं, पूर्व विधानसभा के स्पीकर, उन्होंने भी अपना नामांकन पर्चा आज ही भरा है और उनके लिए तो tejashwiyadav और मुकेश सहनी Siwan पहुंचे थे। गांधी मैदान में उन्होंने जनसभा को और संबोधित भी किया। heena shahab को लेकर कुछ ज़्यादा वो जरूर नहीं बोले, लेकिन उन्होंने एक इशारा जरूर किया कि आखिरकार अब Siwan में बदलाव क्यों जरूरी है। तो देखना बड़ा दिलचस्प है कि Siwan की सीट पर जनता किसके पक्ष में जा रही है। त्रिकोणीय लड़ाई वहां पर भी देखने को मिल रही है। heena Shahab मैदान में हैं, बागी बनकर राजद के अवध बिहारी चौधरी हैं। इस सीट की जो वर्तमान सांसद हैं कविता सिंह, उनका टिकट काटकर इस बार जनता दल यूनाइटेड ने विजय लक्ष्मी को उम्मीदवार बनाया है। अब किसके पक्ष में माहौल बनेगा और 25 मई को वोटिंग जब होगी तो जनता किसके लिए ईवीएम में बटन दबाएगी, ये तमाम बातें जो हैं अब 4 जून को खुलकर सामने आएंगी। लेकिन यकीन मानिए कि इस छठे चरण के चुनाव में सबसे कोई हॉट सीट है तो वो Siwan की सीट है और Siwan में माहौल जो है वो बेहद गर्म होता दिखाई दे रहा है। हाल के दिन में जिस तरीके से heena Shahab का प्रचार प्रसार का दौर शुरू हुआ है, उसके बाद तो हर कोई उन्हीं पर निगाहें टिकाए हुए है कि heena Shahab क्या बोलती हैं, कैसे करती हैं और चुनाव में जनता को कैसे अपने पक्ष में गोलबंद करती हैं। तो बने रहिएगा Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।